नमस्कार कीरनमाईश्वरीCookingExpert.com में आप सभी का स्वागत है आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रहे हूं आटे से बने सत्तू लड्डू की रेसिपी आटे से बने सत्तू लड्डू तीज के त्युहार पर बनाये जाते हैं आटे के सत्तू लड्डू बनाने के लिए सबसे पहले आप 500 ग्राम आटा ले यह नोर्मल आटा जो हम रोटी बनाते हैं मैं इस आटे को बड़ी परात में ट्रांसवर कर रही हूं अब आप इसमें बीच में होल कर दें अब आप एक कटोरी में गरम पानी ले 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 चालिस स जै। जाता आटे में गीछ न बनाते हैं आटे में बनाएं अब गल जाता है जोल पानी अच्छे से मिक्स जालcessoश 7 अब आप आठे में बीच में डालेशली में ऑपड़ा 3 मिक्स देह से घोल और आटे में पूरकों इसलोर नकि ही आख कि बाड़ां defence करदों स्वाधिष्ट लड्डू बनते हैं, मैंने पूरे आटे को अच्छे से मसल लिया है, अगर आप हाथ में ऐसे देखोगे ना तो पूरे में अच्छे से दाना लग रहा है, अब मैं इसे फीर से इस बाउल में ट्रांस्वर कर रहा हूँ, अब इसे ढख कर 10 मिनट के लिए रख दें, सत्तू लड्डू के आटे को रखे वे 10 मिनट हो चुके हैं, आप इसे एक बार हाथों से अच्छे से मसल लिया, आप देखेंगे कि एकदम बढ़िया सा दाना पढ़ चुका है, बेशन के सत्तू लड्डू और चावल के सत्तू ल में दे दूंगे, आप जाके चेक कर सकते हैं, मैंने फिर से सेम परात लिये, अब रवा चानने वाली चलनी ले ले, इसमें आटा थोड़ा थोड़ा डाले और इसे छान ले, यह मोटे मोटे दाने बच रहें ना, इसे आप हातों से मसलते जाएं, मैंने सारे आटे को चान देखें कितने परफेक्ट मोगरी पड़ी है, एक दम छोटा छोटा बारिक बारिक दाना है, अब एक कडाई को गेस पे रखें, इसमें चाना वा आटा डाले, एक साथ ना डाले पूरा, थोड़ा थोड़ा डाले, दो बारी में से आप सेकें, अब इसे कंटीनियू चलाते हलका गोल्डन कलर आए, तब तक हम इसे सेकना है, मुझे आटे को सेकते हुए, तीन से चार मिनट हो चुके है, आप देख सकते हैं, हलका कलर चेंज होने लग चुका है, अभी इसे एक से दो मिनट और सेकना है, मैंने आटे को एक से दो मिनट के लिए और सेकना है, आप दे मैंने सारा आठा से एक लिया है अब आप इसे पूरी तरह से ठंडा होने दें लड़ों के लिए आठा पूरी तरह से ठंडा हो चुका है अब आप एक बड़ा मिक्सिंग बाउलियां परात ले ले इसमें ये डाल दें अब इसमें 500 ग्राम शक्कर डाल दें पीसीवी शक्कर मैंने 500 ग्राम आठा लिया था तो 500 ग्राम शक्कर डाल रही है इसे अच्छे से मिक्स कर लें शक्कर और आठा अच्छे से मिक्स हो चुके हैं मैंने 500 ग्राम गी लिया एक साथ बिल्कुल भी ना डालें इसमें थोड़ा अगर मेरी रेसिपी अच्छी लगती है तो प्लीज लाइक करें इसे ज्यादा से ज्यादा शेयर करें मेरे चैनल पर नए तो इसे सब्सक्राइब जरूर करें गी भी अच्छे से मिक्स हो चुका है अब आप इसमें से थोड़ा सा ले और देखें इसे आराम से लड़ू बन इसका मतलब गी की मात्रा इसमें बिल्कुल बराबर है मैंने 30 से 40 बादाम ली थी उसको हलका सा रोष्ट किया है और इसके बाद मैंने इसे बारिक टुकडों में कट किया यह भी आप इसमें डाल दें और इसे भी अच्छे से मिक्स कर लें सारी चीजे अच्छे से मिक्स हो अगर आप काजू भी पसंद करते हैं तो हलका सवने रोष्ट करके बारी करके डाल सकते हैं अब इसमें से थोड़ा थोड़ा मिश्रन लें जिस आकार के आप लड़ु बनाना चाहते हैं उतना मिश्रन ले ले लेए बहुत ही स्वादिष्ट लड़ू बनते है और खाने मे इस तरह से आप लड्डू तयार करें प्लेट में रखें अब लड्डू बनाकर तयार कर लिए एकदम दानेदार और बहुत स्वाधिस्ट लड्डू बनते इस तरह पर आप जरूर बनाएं और अपने अनुबह मुझे कमेंट करके जरूर बताएं